नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं हरी गोभी और हरी मटर की मसालेदार सब्जी बनाएंगे। दोस्तों अगर आपको ये सब्जी का वीडियो पसंद आता है ना तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इस सब्जी को बनाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पर हरी गोभी लिया हूँ। तो 200 ग्राम मैं यहाँ पर हरी गोभी लेकर इस तरह मैं टुकड़े कर लिया हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर एक कप हरी मटर लिया हूँ। तो अब हम इन दोनों को मतलब हरी गोभी और हरी मटर को बॉईल करेंगे पानी में। तो पानी मैं पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था। जब आपका पानी अच्छे से गर्म हो जाए तब हम यहाँ पर हरी गोभी ऐड करेंगे और उसके बाद हम हरी मटर ऐड करेंगे बॉईल करने के लिए। तो इन दोनों को ऐड करने के बाद अब हम यहाँ पर एक चम्मच नमक ऐड कर देंगे ताकि दोनों चीज़ अच्छे से पक जाएं। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे पाँच मिनट पकने के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट होने के बाद अब हमें इसे चेक करना है, हरी मटर और हरी गोभी को चेक करने के बाद अब हमें इसे ठंडा होने के लिए रख देना है। फिर उसके बाद हम छन्नी से इन दोनों को छान लेंगे और अब हम चलेंगे इस सब्जी को बनाने के लिए एकदम मसालेदार। तो सबसे पहले हम यहाँ पर कढ़ाई में सरसों का तेल लेंगे दो चम्मच। छोटे चम्मच से मैं यहाँ पर सरसों का तेल लिया हूँ। इसके बाद हम यहाँ पर आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे। जीरा ऐड करने के बाद अब हमें यहाँ पर दो प्याज चॉप करके ऐड करना है। इसके बाद हम यहाँ पर दो हरी मिर्च बारीक चॉप करके ऐड करना है। इसके बाद हम यहाँ पर आधा चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे और सभी चीज़ों को हम यहाँ पर पका लेंगे। तो ऐसे ही आपको चला चला कर हमें दो मिनट तक इन सभी चीज़ों को पकाना है और जब ये अच्छी तरह से पक जाए तब हम यहाँ पर सूखे मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच हम यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर गरम मसाला ऐड करेंगे आधा चम्मच। इसके बाद हम यहाँ पर आधा चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे। तो सभी मसाले ऐड होने के बाद अब हम मसालों को अच्छे से पकाएंगे। तो चम्मच से पहले हम अच्छे से मिक्स करेंगे और देखेंगे यहाँ पर बहुत ही बढ़िया दोस्तों खुशबू आ रही है मसालों की, मतलब हमारे यहाँ पर मसाले अच्छे से पक गए हैं, सूखे मसाले। इसके बाद हम यहाँ पर दो टमाटर का पेस्ट ऐड करेंगे। तो टमाटर ऐड होने के बाद टमाटर को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स होने के बाद अब हमें टमाटर को भी पकाना है ढक करके। तो तीन मिनट के लिए हम यहाँ पर ढक देंगे ताकि हमारे अच्छे से मसाले और टमाटर पक जाएं। तो तीन मिनट के बाद हम मैं कैप को निकालता हूँ तो देखता हूँ यहाँ पर बहुत ही बढ़िया दोस्तों मसाले पक गए हैं और टमाटर भी बहुत ही अच्छे से पक गया है।
तो अब बारी है यहाँ पर हरी गोभी और हरी मटर ऐड करने की। तो दोनों को हम यहाँ पर ऐड कर देंगे और मटर और गोभी को हम पहले मसालों के साथ भूंजेंगे। जितना आप अच्छे से भूंजेंगे ना, उतना बढ़िया स्वादिष्ट सब्जी बनेगी दोस्तों। तो दो मिनट तक मैंने यहाँ पर भूंजा हूँ और उसके बाद अब हम यहाँ पर ग्रेवी तैयार करेंगे। तो ग्रेवी के लिए मैं यहाँ पर दो कप पानी का इस्तेमाल किया हूँ और स्वाद अनुसार नमक ऐड किया हूँ। और अब हमें चम्मच से मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद अब हमें इसे 10 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देना है इस सब्जी को। तो 10 मिनट के बाद दोस्तों बहुत ही बढ़िया दोस्तों हमारी सब्जी रेडी होगी। तो कैफ को निकाल देते हैं 10 मिनट के बाद और देखते हैं कि हमारी जो सब्जी का जो कलर है ना, बहुत ही बढ़िया और मसालेदार दोस्तों ये सब्जी बनी हुई है। ये देखिए दोस्तों कितना बढ़िया इसका जो कलर है सब्जी का ना, बहुत ही एकदम चटाकेदार दिख रहा है दोस्तों। तो ज़रूर आप हरी गोभी हरी मटर की सब्जी बना के ट्राई कीजिएगा, एकदम मसालेदार बनी है दोस्तों। और अगर ये सब्जी का वीडियो पसंद आता है ना तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसा वीडियो लाता रहता हूँ।